कितना टाइम लग जाएगा?
Hi friends, welcome to ITI gold technical channel में आपका स्वागत है। Daily current affairs, vacancies information and ITI से रिलेटेड वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइब यदि कर लिया आपने तो इसे बेल आइकन को ऑन कीजिए ताकि मैं जो भी नया वीडियो बनाऊँ सबसे पहले आपके पास पहुँचे और आप उसे देखें। यदि सेशन अच्छा लगता है, सेशन से कुछ जानकारी मिलती है तो इसे लाइक कीजिए और दोस्तों में शेयर कीजिए। इसे शेयर ज़रूर कीजिएगा क्योंकि यह कंपटीशन की तैयारी करने वाले बच्चों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन है। चलिए सेशन की ओर चलते हैं। यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो इसे सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों से भी जरूर करवाइएगा। आज हम पढ़ेंगे 11 दिसंबर 2020 से जितने भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर क्वेश्चन बनेंगे वह इस वीडियो में पढ़ेंगे और इस वीडियो की PDF फाइल की लिंक मैं इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से जाकर उसे डाउनलोड कर लीजिएगा ताकि एग्जाम के टाइम पर आपको आसानी से रिवीजन कर सके या पढ़ाई कर सके। चलिए आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस कब मनाया गया है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए 10 दिसंबर। 10 दिसंबर को प्रत्येक वर्ष अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मानव अधिकार दिवस मनाया जाता है, यानी कि मानव के अधिकार क्या है वह उसे पता होना चाहिए। और इस वर्ष मानव अधिकार दिवस की थीम है recover better stand up for human rights. क्या है? Recover better stand up for human rights है। इस थीम को कोविड नाइन्टीन महामारी के उत्पन्न हुई स्थिति की वजह से रखा गया है। इसका उद्देश्य है कि सभी हितधारकों और भागीदारों के साथ जुड़ना है और परिवर्तनकारी कार्रवाई के लिए लोगों को शामिल करना है, यानी कि हमें कोविड नाइन्टीन के प्रति सावधानी बरतना है, यही इसका मुख्य उद्देश्य है। भारत में मानव अधिकार कानून 28 सितंबर उन्नीस सौ तिरानवे में अमल में आया, जिसके बाद सरकार ने 12 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे को राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग का गठन किया और मानव अधिकार आयोग राजनीतिक, आर्थिक, सामाजिक और सांस्कृतिक कार्य क्षेत्रों में भी काम में करता है। मानव अधिकार दिवस लोगों को उनके अधिकारों के प्रति जागरूक करने के उद्देश्य से मनाया जाता है और मानव अधिकार में स्वास्थ्य, आर्थिक, सामाजिक और शिक्षा का अधिकार भी शामिल है। मानव अधिकार वे मूल मूलभूत नैसर्गिक अधिकार है जिन्हें मनुष्य की नस्ल, जाति, राष्ट्रीय धर्मीयता और लिंग आदि के आधार पर वंचित या प्रताड़ित नहीं किया जा सकता है, यानी कि इसमें किसी विशेष धर्म को विशेष स्थिति ना दी जाए, इसके लिए यह दिवस मनाया जाता है। और इस दिन को मनाने के लिए 1948 में इस दिन को अपनाने की घोषणा की। हालांकि आधिकारिक तौर पर इस दिन की घोषणा 1950 में हुई। कब हुई? 1950 में इसकी घोषणा की गई कि 10 दिसंबर को राष्ट्र अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मानव अधिकार दिवस मनाया जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। इस क्वेश्चन का right answer option number A. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में आई रिपोर्ट के अनुसार जलवायु परिवर्तन सूचकांक में भारत का स्थान क्या है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, भारत का स्थान है दसवें नंबर पर। क्या है? दसवें नंबर पर। और लास्ट ईयर 2019 में भारत का स्थान था नौवां। क्या था? नौ नंबर पर था। और अभी इस वर्ष आ गया है भारत दसवें स्थान पर।
2020 के जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक में पचहत्तर दशमलव सात सात यानी कि seventy five point seven seven अंकों के साथ में स्वीडन शीर्ष स्थान पर है। पहले के जो तीन स्थान है वह रिक्त है, यानी कि शीर्ष के तीन स्थान रिक्त रखे जाने के कारण स्वीडन इस सूचकांक में चौथे स्थान पर है और इसी के साथ वह सबसे शीर्ष स्थान पाया है किसने? स्वीडन ने। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, इसका राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई छियासी सेंटीमीटर की बढ़ोतरी होने का दावा किया है? नेपाल और चीन, इन दोनों देशों ने मिलकर अभी यह दावा किया है कि माउंट एवरेस्ट यानी हिमालय की ऊंचाई आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस दशमलव आठ छः सेंटीमीटर बढ़ गई है, यानी कि 86 सेंटीमीटर इसकी ऊंचाई बढ़ गई है। तो इस क्वेश्चन का right answer option number C, A और बी दोनों। नेपाल की राजधानी है काठमांडू और चीन की राजधानी है बीजिंग। क्या है? बीजिंग। तो इस क्वेश्चन का right answer option number C. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में यूपीआई लेन देन के मामले में भारत देश में शीर्ष पर कौन है? तो इस क्वेश्चन का right answer option number B, Google Pay. Google Pay UPI लेन देन के मामले में शीर्ष स्थान पर है भारत में। यूपीआई का फुल फॉर्म है यूनिफाइड पेमेंट्स इंटरफेस। क्या है? यूपीआई का फुल फॉर्म है यूनिफाइड पेमेंट्स इंटरफेस। क्या है? Unified payments interface. और इसकी स्थापना की गई थी 11 अप्रैल 2016 को। और गूगल पे की स्थापना की गई थी सन 2015 में। कब? 2015 में। गूगल पे, गूगल का यह एक ऑनलाइन ट्रांजैक्शन या ऑनलाइन पेमेंट करने वाला प्लेटफॉर्म है। इसकी स्थापना की गई थी गूगल ने 2015 में और गूगल की स्थापना की गई थी 4 दिसंबर दो उन्नीस सौ अंठानवे में। कब? 1998 में स्थापना की गई थी गूगल की। तो इस क्वेश्चन का right answer option number B. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो इसे सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों से भी जरूर करवाइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने अतुल वासन को क्रिकेट सलाहकार समिति का अध्यक्ष नियुक्त किया है? तो इस क्वेश्चन का right answer option number C, DDCA. DDCA ने अतुल वासन को क्रिकेट सलाहकार समिति का अध्यक्ष नियुक्त किया है। डीडीसीए की फुल फॉर्म है Delhi and district cricket association. क्या है? Delhi and district cricket association. इसकी स्थापना की गई थी 1928 में और इसके सेक्रेटरी है विनोद तिहारा। कौन है? विनोद तिहारा। और इसके प्रेसिडेंट है रोशन जेटली। कौन है? रोशन जेटली। और इसका हेडक्वार्टर है अरुण जेटली स्टेडियम। क्या है? Arun Jaitley stadium. Sorry, DDCA की स्थापना की गई थी अठारह सौ तिरासी में। कब? अठारह सौ तिरासी में। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा यही है अतुल वासन जी, जिनको डीडीसीए ने क्रिकेट समिति का सलाहकार नियुक्त किया है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। हाल ही में फिक्की इंडिया स्पोर्ट्स अवार्ड 2020 में शीर्ष स्थान किसे मिला है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option number B, Bajrang Punia. Bajrang Punia को फिक्की इंडिया स्पोर्ट्स अवार्ड 2020 में शीर्ष स्थान मिला। अब यह कौन है? यही है बजरंग पुनिया। यह एक कुश्ती के खिलाड़ी है। क्या? कुश्ती के खिलाड़ी है बजरंग पुनिया जी, और इनको ये अभी फिक्की ने यह अवार्ड दिया। फिक्की इंडिया ने भारतीय कुश्ती के सूरमा बजरंग पुनिया और निशानेबाज इलावेनिल वालारिवन को साल का सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी घोषित किया है। और सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी घोषित करने के साथ में इन्होंने दोनों खिलाड़ियों को फिक्की इंडिया स्पोर्ट्स अवार्ड 2020 के लिए sports person of the year पुरस्कार से सम्मानित भी किया है। तो इस क्वेश्चन का right answer option number B. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में सेना प्रमुख मनोज मुकुंद नरवणे किस देश की दो दिवसीय आधिकारिक यात्रा पर गए हैं? तो इस क्वेश्चन का right answer option number A, UAE, यानी कि संयुक्त अरब अमीरात की आधिकारिक यात्रा पर गए हैं प्रेजेंट टाइम पर हमारे सेना प्रमुख मनोज मुकुंद नरवणे जी। यही है हमारे प्रेजेंट टाइम पर सेना प्रमुख मनोज मुकुंद नरवणे जी, जो अभी यूएई की आधिकारिक यात्रा पर गए हैं। बात कर लेते हैं यूएई की। यूएई की राजधानी है अबू धाबी। क्या है यहाँ की राजधानी? अबू धाबी है। और यहाँ पर राष्ट्रपति है खलीफा बिन जायद अल नहयान। कौन है? खलीफा बिन जायद अल नहयान। और यहाँ पर मुख्यमंत्री हैं मोहम्मद बिन राशिद उल मकतूम। कौन है? मोहम्मद बिन राशिद अल मकतूम यहाँ पर प्रधानमंत्री हैं। और यहाँ पर मुद्रा चलती है दिरहम। क्या है यहाँ की मुद्रा? दिरहम है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कुवैत के फिर से प्रधानमंत्री कौन बने हैं? तो इस क्वेश्चन का right answer option number B, Sheikh Sabah. Sheikh Sabah को फिर से कुवैत का प्रधानमंत्री बना दिया गया है। यही है शेख सबा जी, जो कुवैत के अभी तक प्रधानमंत्री थे और अभी इनको फिर से वापस से प्रधानमंत्री नियुक्त कर दिया। कहाँ पर? कुवैत में। कुवैत की राजधानी है कुवैत नगर और यहाँ पर प्रधानमंत्री है नसीन मोहम्मद अल अहमद अल साबाह। इनका पूरा नाम है नसीन मोहम्मद अल अहमद अल साबाह। और यहाँ पर मुद्रा चलती है दीनार। क्या यहाँ की मुद्रा दीनार है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो इसे सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों से भी जरूर करवाइएगा। हाल ही में फोर्ब्स द्वारा जारी दुनिया की सौ शक्तिशाली महिलाओं में शीर्ष स्थान किसे मिला है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option number B, Angela Merkel. Angela Merkel को फोर्ब्स द्वारा जारी लिस्ट में दुनिया की सौ शक्तिशाली महिलाओं में शीर्ष स्थान मिला। यह जर्मनी की चांसलर है एंजेला मर्केल जी। यही है एंजेला मर्केल जिनको प्रथम स्थान मिला है फोर्ब्स की सौ शक्तिशाली दुनिया की सौ शक्तिशाली महिलाओं में।
इन्हें फर्स्ट स्थान मिला। और इसमें भारत की वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन जी को भी चौंतीसवां स्थान मिला है। कौन सा? थर्टी फोर्थ यानी कि चौंतीसवां स्थान मिला है। और वहीं लगातार नौवीं बार पहले स्थान पर जर्मनी की चांसलर एंजेला मर्केल जी बनी हुई हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, इसका राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में मंगलदेश डबराल का निधन हुआ, वह कौन थे? तो वह एक प्रतिष्ठित कवि थे जिनका अभी हाल ही में निधन हो गया है, मंगलदेश डबराल। यही थे मंगलदेश डबराल जिनका भी हाल ही में निधन हो गया, यह एक प्रतिष्ठित कवि थे। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, तो इस क्वेश्चन का right answer option number D है। आज का सेशन हमारा यहीं समाप्त होता है। यदि आप हमारे चैनल ITI GOAL TECHNICAL पर पहली बार आए हो तो इसे सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों से भी जरूर करवाइएगा। और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को ऑन कीजिए ताकि मैं जो भी नया वीडियो बनाऊं सबसे पहले आपके पास पहुंचे और आप उसे देखें। यदि सेशन अच्छा लगता है, सेशन से कुछ जानकारी मिलती है तो इसे लाइक कीजिए और दोस्तों में शेयर कीजिए, शेयर जरूर कीजिएगा। थैंक यू दोस्तों वॉचिंग फॉर माय वीडियो। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में।